तो हाय फ्रेंड, ये है वो सोलर प्लांट जो कि सरकार द्वारा लगाए जा रहे हैं, जो सब्सिडी के ज़रिए आप ऑनलाइन कर रहे हैं प्रधानमंत्री द्वारा। वो ये प्लांट आप देख पा रहे हैं। ये जो प्लांट मेरे पीछे है, मैं इसके बारे में पूरा आपको बताता हूँ कितना कैसा पानी दे रहा है और आपने कितने एचपी का लगवाया है, वो किस हिसाब से पानी देगा, वो हम आपको दिखाते हैं। देखिए यहाँ पर ये जो है है पाँच एचपी का मेरा। अगर जिनके तीन एचपी के हैं उनमें आप देख पाएंगे जैसे वो छः प्लेटें लगी हुई हैं, वो जो है तीन एचपी के लिए है और उसके बाद इसमें जो है छः प्लेटें, ये है पाँच एचपी का, तो ये छः प्लेटें उसमें लगी हुई हैं, तीनों तीन छः और छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह और इसमें पंद्रह प्लेटें होती हैं। लेकिन ये यहाँ पर जो प्लेट है वो फूट चुकी है, ख़राब हो चुकी है। वो ऐसे कोई ख़राब नहीं हुए, वो किसी ने पत्थर वत्थर उस पर मार दिया, तो इसकी देखरेख बहुत ज़रूरी है प्लेट की। हालांकि वैसे मैं बता दूं पंद्रह प्लेटें आती हैं इसमें, पाँच एचपी का होता है और जो कि तीन एचपी का होता है उसमें नौ प्लेटें आती हैं। तो तीन वो लगी हुई हैं, वो सॉरी छः लगी हुई हैं, या फिर उसमें एक ही ये आता है, एक फ्रेम आता है, इसी में लग जाती है पूरी नौ प्लेटें। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और एक और नौ वो खाली रहता है, बस वो आपको एक्स्ट्रा नहीं मिलेगा जिनका तीन एचपी का है। अब पानी की बात करें कि वो पानी कितना देता है पाँच एचपी का और तीन एचपी का, वो हम आपको दिखाते हैं। सबसे पहले इसके हम फीचर दिखा देते हैं। देखिए ये है एसी वाला, ठीक है ना, पाँच एचपी का एसी में ही आता है तो एसी का है। तीन एचपी और दो एचपी में डीसी आता है। तो यहाँ पर ये आप देख पाएंगे, ये है इसका ऑन ऑफ करने का जो ट्रांसफार्मर इसे कह लीजिए, क्योंकि ये डीसी वोल्टेज आता है इसमें से, ये इसको एसी वोल्टेज में कन्वर्ट करके और यहाँ से देखिए ये लाइन इसमें डीसी वाली जाती है और ये यहाँ से ऑन होता है। अभी आप देखेंगे मैं इसको ऑन करता हूँ, ये ऑन हो चुकी है मोटर। आप देखेंगे यहाँ पर ये नंबरिंग चालू शुरू हो चुकी है और इन बटन से सेटिंग्स इसकी चालू ऑन होती है और ये इस तरीके से यूज़ होता है। उसके बाद इसमें से ये निकलता है ये आउटपुट, आउटपुट निकलने के बाद ये पहुंचता है मोटर में। अब मेरा यहाँ पर सिचुएशन ये है कि यहाँ पर आपको जो कुआं दिख रहा है, देखिए यहाँ पर वो लगभग दूरी दिख रही है ना आपको, वो मिट्टी डली हुई है, वहाँ पर है इसका बोरवेल्स। तो वहाँ तक ये जो लाइन है वो यहाँ पर पहुँचाई गई है। देखिए यहाँ से लगा करके ये लाइन गई हुई है, काफ़ी दूरी तक ये लाइन गई है। तो और अब आप देखेंगे इसका जो हम दिखाएंगे इसका जो पानी कितना देती है, क्योंकि वहाँ से गए। अब मैं ड्रोन शॉट से आपको दिखाता हूँ, समझाता हूँ।
तो ये है हमारा सोलर पैनल और यहाँ से हम आपको बताते हैं कितनी दूरी पर ये जो हमारी मोटर है समरसेबल वो लगी हुई है। दूरी के लिए हम इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों को इशू रह रहा था। ये देखिए वायर है और ये वायर गई हुई है और ये हम ड्रोन को उसी वायर के ऊपर से ले जा रहे हैं ताकि आप देख पाएँ इसकी जो दूरी है वो कितनी ज़्यादा है, क्योंकि ज़्यादा दूरी होने से थोड़ा सा पानी भी कम मोटर देती है। अगर आप हो सके तो इसको एकदम जो बोरवेल्स या कुआँ है उसी के पास लगवाएँ। हमें थोड़ा सा इसकी देखरेख को लेकर के समस्या थी, इसलिए हमने इसको थोड़ा सा दूर लगवाना उचित समझा। यहाँ पर आप देखेंगे ये जो कुआँ है वो आपको दिख रहा है। अगर बोरवेल्स है तो आप बोरवेल्स भी बहुत अच्छा यूज होता है। मैं हमारे पास बोरवेल्स की जगह कुआँ है तो हमने उस मोटर को कुएँ में यूज़ किया हुआ है। अब आप देखेंगे जो पाँच एच पी की मोटर है वो कुछ इस तरीके से पानी आपको दे रही है। साथ में हम आपको ये भी दिखाने वाले हैं ड्रोन से कि ये चार से पाँच छः दिन में कितनी जो जगह है वो सिंचित कर देती है। इस प्लांट की एक प्लेट टूट भी चुकी है, जैसा कि मैंने आपको बताया है, उस वजह से भी पानी ये बहुत कम दे रही है, क्योंकि जो वो प्लेट टूट चुकी है तो इसको पावर बहुत ज़्यादा लोड पड़ रहा है, क्योंकि पूरा अच्छा पावर इसको नहीं मिल पा रहा है। और अगर मैं बात करूँ तीन एच पी, जो लोग तीन एच पी का लगवा रहे हैं तो ये मान के चलिए ये लगभग तीन एच पी जितना थोड़ा सा कम और पानी देगा, लगभग तीन एच पी का इतना ही पानी आपको दे देगा। आप देख पाएंगे ये चार इंची का मोटा पाइप है और ये इस तरीके से इतना अच्छा पानी इसमें जो है उठा दे रहा है। अगर हम बात करें कि ये कितना एरिया सिंचित कर देता है लगभग पाँच से छः दिन में, तो वो हम आपको दिखा देते हैं। अगर हम इसकी बात करें तो लगभग लगभग ये डिपेंड करता है कि अगर आपके कुआं या बोर बोरवेल्स में पानी ख़त्म नहीं होता है, आराम से चलता रहता है दिन भर, तो ये बहुत अच्छा इसमें आप यूज़ कर पाएंगे। देखिए अभी मैं आपको ड्रोन शॉट से दिखाता हूँ कि ये कितना एरिया कवर करता है। ये जो आप एरिया देख रहे हैं, ये जो खेत आप देख रहे हैं, ये सारे खेतों में चार से पाँच दिन का समय लगता है। अगर आप सुबह से शाम तक इसको बराबर यूज़ करते हो तो चार से पाँच दिन लगता है। अभी जैसे सर्दियों का मौसम है तो साढ़े आठ बजे से ये चलना शुरू हो जाता है और शाम के चार से साढ़े चार बजे तक ये कंटिन्यू चलता रहता है। उसके बाद थोड़ा सा पानी कम हो जाता है। फिर डिपेंड करता है कि किस तरीके से कब तक जो है धूप है। ये आप देखें कि कुआं और जो सोलर पैनल है उसकी दूरी देखिए काफ़ी दिख रही है। इतनी दूरी होने के साथ ही ये पानी इतना अच्छा दे रहा है। अगर इसमें दूरी कम हो तो ये और भी ज़्यादा पानी देता है। हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी comment करके और लाइक करके जरूर बताएं। हमारे चैनल पर सरकारी योजनाएं संबंधित, ऑनलाइन संबंधित सारी जानकारी आपको मिलती रहती हैं। तो technical help चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें, बगल में एक घंटी आएगी उसको भी जरूर से प्रेस करें।